तेरे निर्वाण दिन जयंती पर मेले तो लगते हैं, तेरे निर्वाण दिन जयंती पर मेले तो लगते हैं। परमिशन की बात पर लेकिन, मिशन की बात पर लेकिन कभी चर्चा नहीं होता।
जय भीम साथियों, द थिंक से हमारे साथ हितेश जो कि पत्रकार हैं बहुजन समाज के, और आपके बीच एक बाबा साहब से जुड़ा हुआ एक सच्चाई को, एक कड़वी सच्चाई को बयां करता है एक गीत आपके बीच रखेंगे। हितेश जी बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद विशाल भाई, आप जिस तरीके से काम कर रहे हैं और बहुजन समाज में जिस तरीके से जा रहे हैं, खबरों को पहुंचा रहे हैं, वो हमारी बहुजन मीडिया को एक एनर्जी प्रोवाइड करता है, शक्ति देता है, जिसके वजह से कहीं ना कहीं हम जैसे युवाओं में जो कि फ्रेशर है और नया काम सीखना चाहते हैं, यूट्यूब पे काम करना चाहते हैं, उनके लिए एक आप आदर्श है, क्योंकि आपकी उम्र बहुत कम है और जज्बा ज़्यादा है और काम भी आप उतनी तरीके से करते हैं।
सर फिलहाल वो आप जो गीत है आपके बीच वो दर्शकों के बीच रखा है और मेरा अपील है इस वीडियो को शेयर करें।
साथियों, बाबा साहब का सपना था भारत बौद्धमय बनाना है और बाबा साहब के बच्चों का शासन इस देश में लाना है, लेकिन वो सपना अभी तक के सपना ही रह चुका है, क्योंकि भारत का प्रधानमंत्री जब तक के बाबा साहब के विचारों का नहीं होगा और वो विचारों के विचा, विचारों को मानने वाले लोग अभी तक के नहीं बने हैं, उन लोगों के लिए यह गाना है, क्योंकि हम, हमने अभी तक के बाबा साहब की तो माने है लेकिन बाबा साहब की बातों को नहीं माने, और इसीलिए यह गाना वो सच्चाई बयां करता है। तो मैं गाना आपसे, आपके सामने पेश करना चाहता हूँ। तेरी बातों पे गर करते अमल तो ऐसा नहीं होता, तेरी बातों पे गर करते अमल तो ऐसा नहीं होता, तेरी बातों पे गर करते अमल तो ऐसा नहीं होता। विरोधी हाथ में बाबा, विरोधी हाथ में बाबा नीला झंडा नहीं होता, तेरी बातों पे गर करते अमल तो ऐसा नहीं होता। तेरे निर्वाण दिन जयंती पर
खड़े रहो आप, खड़े रहो, गाओ आप।
गाओ, तेरे निर्वाण दिन जयंती पर मेले तो लगते हैं, तेरे निर्वाण दिन जयंती पर मेले तो लगते हैं।
परमिशन की बात पर लेकिन, मिशन की बात पर लेकिन कभी चर्चा नहीं होता। मिशन की बात पर लेकिन कभी चर्चा नहीं होता। अगर सरकारों ने संविधान का पालन किया होता, अगर सरकारों ने संविधान का पालन किया होता तो भारत के किसी भी भाग में, तो भारत के किसी भी भाग में ये दंगा नहीं होता। तेरी बातों पे गर करते अमल तो ऐसा नहीं होता। हमारे कौम के लीडर सही राहों पे चलते तो, हमारे कौम के लीडर सही राहों पे चलते तो, तो दिल का दर्द कीर्ति नंद, तो दिल का दर्द कीर्ति नंद कभी छलका नहीं होता। तो दिल का दर्द कीर्ति नंद कभी छलका नहीं होता। तेरी बातों पे गर करते अमल तो ऐसा नहीं होता। विरोधी हाथ में बाबा नीला झंडा नहीं होता।
तो हमारे साथ थे हितेश द थिंक चैनल से, इन्होंने बाबा साहब अंबेडकर जी का एक ऐसा गीत गाया जो कि एक जो नेता बाबा साहब के विचारों को गलत तरीके से प्रकाशित करते हैं, अगर वो सही मायने में बाबा साहब अंबेडकर जी के विचारों को रखते तो विरोधी के हाथ में झंडा ना होता और अपना बहुजन रो ना ना होता और हर जगह बाबा साहब बुद्ध में भारत जरूर होता अगर बाबा साहब की बात ठीक से की, राइट?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि ये युवाओं की जिम्मेदारी है, ये हमारी जिम्मेदारी है कि समाज में जिस तरीके का समाज निर्माण करना है तो हमने अभी आगे बढ़ना चाहिए और बाबा साहब के सपनों के लिए काम करना चाहिए।
और हम्म, जी जी एकदम कह सकते हो जो बाबा साहब के गलत तरीके से विचारों को उपयोग कर रहे हैं उनको ये करारा जवाब ये गीत के माध्यम से हितेश भाई ने दिया है। फिलहाल ये गीत आपने लिखा क्या?
नहीं नहीं, ये लिखा किसी और का है, बस मुझे अच्छा लगा और मुझे लगा कि यार ये गाने की समाज को ज़रूरत है, क्योंकि वास्तविकता में स्थिति जो है आजकल ऐसी हो चुकी है और इसीलिए जो है इस गीत के माध्यम से चाहे लोगों तक के अगर पहुंचना है तो आपके चैनल के माध्यम से या फिर मेरे द थिंक चैनल के माध्यम से हम लोग लोगों तक इस गीत के माध्यम से जनजागृति कर रहे हैं और विचार फैला रहे हैं।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल सौ प्रतिशत। इस गीत के विचार आपने बिल्कुल कड़क आवाज़ में जो गाया वो भी शानदार था और और जिसने भी ये गीत लिखा उनके लिए भी ये बिल्कुल अच्छा कीर्तिनंद कीर्तिनंद गजवी साहब का सैल्यूट और इतनी मतलब कड़वे मतलब इतनी इतनी सच्चाई बयां की, ये काफ़ी ज़्यादा हिम्मत की बात है।
कीर्तिनंद कीर्तिनंद गजबी है साहब है वो। सच्चाई बयान।
उनको भी आभार और आपका भी तहे दिल से आभार। और क्या कहना चाहेंगे?
बहुत बहुत आप जो काम है बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। भोपाल की रैली को जिस तरीके से आपने अप्रिशिएट किया, दिखाया और वहाँ पर जो पूरा बहुजन समाज का जो जमावड़ा था लाखों के लोगों में आप जाकर आ, काम किए, वो बहुत अच्छा काम है और ये युवाओं के लिए ज़िम्मेदारी है और इसको समझना पड़ेगा विशाल भाई।
जी जी।
जब तक कि हम समझेंगे नहीं तो तब तक के समाज की जो स्थिति है वो सुधरेगी नहीं। और ये अभी हमारे बहुजन समाज के लोगों की यह ज़िम्मेदारी है, जिस तरीके से मनुवादी मेन स्ट्रीम मीडिया ने हमारे बहुजन समाज के खबरों को दरकिनार कर दिया है, उसी ताकत से हमको एकजुट होकर अपने लोगों तक पहुंचना है और हर हर खबरों को अपने अपने चैनलों के माध्यम से दिखाना है।
जी जी जी। बिल्कुल बिल्कुल ज़रूर बदलाव आएगा, संख्या बढ़ती जा रही है। द थिंक है, तमाम चैनल लगे हुए हैं और ये जल्द, बहुत जल्द बदलाव हुआ। फ़िलहाल जय भीम, जय भीम।
जय भीम जय भीम जय भीम, सभी को जय भीम।